प्रेंड्स ये टिक टोक नहीं है यूटूब ही है आप वापिस मत जाए तो बारे में कुछ बेंड़ना चाहता हूं सब अपने जगा पर ठीक है लेकिन ये यूटूब ये ठीक है ये background TikTok जैसा क्यों दे रखा है तो friends अभी क्या मैं रात में शूट कर रहा हूं वीडियो को तो भार जाओंगा अगर छट पर जाओंगा तो friends वहाँ पर क्या है कि बिल्कुल अन्देरा हो जाएगा और light जो है वो बिल्कुल भी नहीं मिलेगी और एक giveaway नहीं दूँगा मैं पांच giveaway देने वाला हूं तो आपके जो चांसे वो बढ़ जाते हैं giveaway जीतने के तो फड़ा फड़ा सी वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरा नाम है विशाल विशाल धारोने आप सभी का स्वागात अपने यूट्योब चैनल पर वीडियो को चालू करते हैं और giveaway के बारे में मैं और भी बताऊंगा आपको वीडियो के लाश्ट में और यह आपको इलेक्टोनिक सोप पर आराम से मिल जाएगी और इसके बाद आपको लेना है एक 200 UF का 50 V का एक केपिसिटर लेना होगा और इसके बाद हमें 2 केपिसिटर लेने जिसका नमबर है 22 UF 24 V आप 50 V से 24 V के बीच में कोई सा भी ले सकते हो इसके बाद 2 केपिसिटर हमें लेने 100 UF के 24 V में और यह भी आप अपने इसाब से देख सकते हो 50 V से 24 V के बीच में इसके बाद 2.2 UF का आपको एक केपिसिटर लेना है इसके बाद एक सेरेमिक केपिसिटर लेना है आपको 0.1 UF का इसके बाद एक LED लेंगे हम जो हमें इंडिगेट करेंगे हमारे बोर्ड के अंदर supply ओन हो चुकिए है इसके बाद friends आपको यहाँ पर एक प्रिसेट लेना होगा बाइस के का बाइस किलो ओम का अब friends हमें यहाँ पर सो किलो ओम के चार रिजिस्टरेंस लेने एक रिजिस्टरेंस लेना है friends हमें 1K का और 4.7K का एक लेना है और 10 Ohm का एक हमें रिजिस्टरेंस लेना है इसके बाद friends यह सप्लाई देने के लिए आपर मैं एक फीमेल जेक को यूज़ करूँगा तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं अगर आपको यह नहीं मिलता था आप डारेक्ट कनेक्शन भी कर सकते हैं तो देख सकते हैं सारे कंपोनेट्स जो है हमारे यहाँ पर इस टैप से आपको हतेली में दिख रहे है मेरे लेकिन यह काफी ज़्यादा कंपोनेट्स अकर आप डारेक्टिंट का यूज़ करेंगे तो हमारे शेर्किट नहीं बन बाएगा तो आपको क्या करना मैं आपको एक ट्रिक दिखाता हूं आपको कैसे क्या इसका पूरा सेर्किट बनाना है यह पर तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल ले लिजिए उसके अंदर एक क्रोम ब्राउजर या पर कोई साज ब्राउजर कोल गे गूगल पर जाना है गूगल पर आपको सर्च करना jlc pcb तो आप यहां पर जैसे सर्च करोगा जल से थीची तो आपके सामने एक की मिलेगी जहां से गरबर फार्ट डाउंडूड करके इसके उपर अपलोड करनी है और यहां पर अपलोड करने के बाद अपना क्वांटिटी सेट कर लीजिए कलर सेट कर लीजिए और अपना ओडर जैसे में आपको वीडियो में दिखार हो इस टाप से ओडर लगा दीए अ पर 163 मिल जाएगδα इसके अदर फैंड या dadurch इसके अंदर बनागा और इसमें जो फार्टिखेंट लिए तो इसमें बीना PCB के नहीं बन बाएगा तो आपको यह लेना भी पड़ेगा और देख सकतों काफी easily इतना जादा कठीन नहीं है और काफी सस्ता भी बढ़ जाता है 10 PCB टू डॉलर के अंदर तो आप हमें क्या करना है या पर जो components है उनको यहापर इस टैप से लगा देंगे हैं सारे components जिसे मैंने आपको दिखाया है और फ्रेंड्स आप component लगा हुगे इसमें तो आपको कोई एक अलग से वीडियो बना रखी है जिसमें मैंने आपको काफी easy तरीके से soldering करना सिखा है तो आप उस वीडियो को देखकर अपनी जो soldering skills को बढ़ा सकते हो और आप पी एक प्रोफेशनल तरीके से soldering कर सकते हो काफी easy तरीके से बहुत सारी वार मैंने देखा है मुझे comments आती ही कि विशाल भाय हमारे soldering को melt नहीं कर रहा है हमारे soldering iron गरम तो हो रहा है लेकिन वह melt नहीं कर रहा तो इन सारी चीज़ों को मैंने ध्यान रखता हुए एक वीडियो बना रखी अलग से तो आप वह जाके जरूर देख लीजे अब फ्रेंट जो मारे components इतने भी इनकी जो legs से उनको हम cut कर देंगे या पर क्योंकि इनकी कोई जरूत नहीं है और बड़े legs र जाएगी तो अच्छा दीखेगा यह board हमारा ठीक है तो यहाँ पर इस टैप से इसको ब्रस से बिल्कुल साफ पर दीजिए और हमारा जो board हो चुका है यहाँ पर काम करने के लिए बस इसमें हमें क्या करना है एक तो speaker connect करना है यहाँ पर देख सको तो यहाँ पर speaker लिख हमारा होता है mobile उसकी जो एरफोन होता है उसको भी कट करके लगा सकतो लेकर ओक्स केबल में आपको थ्री वायर मिलेंगे यहाँ पर ब्लेक येलो और रेड तो येलो और येलो और जो रेड कलर उनको दोनों कर दिए लेफ्ट लाइट वाले होते हैं और जो ब्लेक वाला है पुराना पड़ाता है इसमें क्या ज्यादा जो फ्रेंड आपने देखा होगा कि वह बस बूफिंग का काम करता है आवाच ज्यादा नहीं आती है इसके लेकिन इसके अंदर जो हम यूज करेंगे इसको तो काफी अच्छे से साउंड निकाल रहा है आपको दिखाँगा त तो मैंने चाहता कि आपको वीडियो लंबी करके दूमें तो यहां पर दोनों कनेक्शन कर दीजिए इस स्पीकर में दो वायर कनेक्ट करने है और यहां पर वायर को बॉर्ड में कनेक्ट करना है ठीक है तो यह हमारे उकसर फ्रेंड्स को मुबाइल में लगाएंगे और इसमे करने यहां अगर आपके पाति नहीं है तो अप कोई आपिक इंतरी अंडिकीटर तक को पंखे वायरा अकेस यहीं है दो आको कम से कम देना ही होगा तो आप शाचे में सब्सक्र भीज्क अपनी आंपर इताम आप अपने आपर देख सकते हो इसमें जब आप इससे चालू करोगे तो इसके अंदर एक हमिंग की आवाज आएगी जिसके कोई मच्छर वच्छर उड़ते है उस टैप से हमिंग की आवाज आती है उससे हमारे पता लगता कि हमारे जो बॉर्ड हो अच्छे सा वर्क कर रहा है य आपको यहां पर इससे साउंड सुना के दिखाता हूं कितना अच्छे साउंड दे रहे हैं आपर टीक है तो इसमें मैंने बूफर वाला एक इस्पीकर लगा है तो यह फ्रेंड बूफर का ज्यादा अच्छा काम करेगा इसमें जो अगर नॉर्मल वाला इस्पीकर संब अच्छे से वर्ट कर रहा हैं और आवाज भी काफी अच्छे से és क्या होता है कि कैमरा करता है वो इसकी ज्यादा अच्छे से संग कांद से उत्य जो सूंते है कान से और कैमरें संग है उसका काफ़िंट आता है लेकिं यहाँएक्ज काक्रनका करें यहां केमरा की Quindi आवाज निकाल रहा है यहां पर और अपको अपनी वोइस बंद करके दिखाता हूं और यहां पर इसका साउंड सुनिया कितना अच्छा साउंड निकाल रहा है अच्छा सब्सक्राइब कर देना और कमेंट बॉक्स में आपका नाम पता और अपना मोबाइल नमबर डाल देना ताकि मैं आपको जो गिवेद दे सकूँ पहले मैंने गिवेग किया ता फ्रेंड से लेकिन उसमें क्या हो था कि बहुत सारों ने अपना कमेंट तो डाला था लेकिन उसमें अपना नाम पता और एड्रेस अच्छे से नहीं दिया था जिससे उन्हों के पास नहीं गया था और आपको क्या करना है दिखम मैं बतातों किस टाप से comment लिखनी आपको अपना नाम लिखना है अपना address लिखना है आपका जो महुला है जो आपका चोराया है याप आपकी गली नंबर लिखना लिखना है और आपके mobile मोबाइल नमबर लिखने हैं मोबाइल नमबर इसलिए अगर मैं आपको गीवे देता हूं तो उसमें कुछ प्रोब्लम आ जाती तो मैं आपको लगा कर पूछ सकता हूं कि आपके पीन नमबर सही है या फिक गलत है तो इस टाप के आप तक पहुंचा है या फिर नहीं पहुं पहुंचा सकता हूं जैसे लोगडाउन खुलेगा मैं आपको गीवे कर दो तो फड़ा फड़ा से कमेंट कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मिलते एक रीडियो में जै हिंट जै बारत बायरे बड़ी